छत्तीसगढ़ के खाद्य निरीक्षक food inspector syllabus के अकॉर्डिंग अधिनियम से संबंधित 50 अंकों के 50 प्रश्न होंगे, जिसमें आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं इस वीडियो पर। आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में कब लागू हुआ था? तो डी हो जाएगा एक अप्रैल 1955 को लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के विस्तार के संबंध में सही क्या है? तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी नहीं होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, संपूर्ण भारत में लागू होगा। अगला प्रश्न है, वस्तु अधिनियम 1955 की धारा टू के तहत खाद्यान्न फसलों में शामिल की जाती है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा, गन्ना। अगला प्रश्न है, वस्तु अधिनियम 1955 के धारा टू के तहत अधिसूचना आदेश से क्या अभिप्रेत है? तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? बी। का आंसर हो जाएगा सी, शासकीय राजपत्र में अधिसूचना आदेश। अगला प्रश्न है, वस्तु अधिनियम 1955 की धारा टू के तहत आदेश में शामिल नहीं है, तो कौन सा हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, डी हो जाएगा आंसर। शासकीय राजपत्र में अधिसूचना आदेश, तदधीन जारी कोई निर्देश, ठीक है, इनमें से कोई नहीं होगा। अगला है, वस्तु अधिनियम की धारा टू के तहत राज्य सरकार में शामिल है, तो कौन सा शामिल है आपको बताइए? डी, उपयुक्त सभी शामिल है। राज्यपाल, विधानमंडल, केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासक, ये तीनों शामिल है। अगला है, अधिनियम की धारा टू क के तहत आवश्यक वस्तु की सूची में शामिल नहीं है, तो कौन सा शामिल नहीं है? डी, उर्वरक शामिल नहीं है। ऑप्शन डी हो जाएगा उर्वरक। धारा टू के तहत आवश्यक वस्तु की सूची में शामिल नहीं है। अगला है, चलिए देखते हैं, केंद्र सरकार को वस्तु अधिनियम की धारा टू क के तहत अधिकार दिया गया है कि वह, इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बी, अधिनियम के प्रावधानों को समाप्त कर सकती है। अगला है, वस्तु अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत उचित और लाभकारी कीमत में किस आवश्यक वस्तु की कीमत शामिल है? तो कौन सा शामिल है? पहला गन्ना शामिल है। ठीक है, गन्ना शामिल है। अगला है, वस्तु अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत उत्पादक से कौन व्यक्ति अभिप्रेत है? तो कौन सा व्यक्ति प्रेरित है? चीनी विनिर्माणकर्ता। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, चीनी विनिर्माणकर्ता। अगला है, वस्तु अधिनियम 1955 के प्रावधानों के अंतर्गत मान्यता प्राप्त ब्यौरे में कौन सी व्यक्ति अभिप्रेत है? तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? डी, कौन सा हो जाएगा? डी, चीनी का विपणनकर्ता। ठीक है, अगला है बारह क्वेश्चन क्या कहता है, राज्य सरकार पर कर्तव्यों का अधिरोपण का उल्लेख किस धारा में किया गया है? तो कौन सी धारा में किया गया है? ऑप्शन सी, धारा फोर में। कौन से में किया गया है? धारा फोर। अगला प्रश्न है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है, स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा रुको। वस्तु अधिनियम 1955 के किस धारा में आवश्यक वस्तुओं के उत्पाद प्रदाय वितरण है? तो कौन सा है? ऑप्शन बी हो जाएगा धारा तीन। जो वस्तु अधिनियम 1955 के धारा में है वो धारा तीन में हो जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं। यहाँ पर अगले से पहले थोड़ा सा एक बार दिखा देते हैं। चौदह का है, वस्तु अधिनियम की धारा तीन में आवश्यक वस्तुओं के उत्पादन प्रदाय वितरण आदि के नियंत्रण शक्ति किसे दी गई है? तो किसे दी गई है? ये केंद्र सरकार को दिया गया है। ठीक है, केंद्र सरकार को दिया गया है जो धारा तीन में आवश्यक वस्तुओं का उत्पादन प्रदाय है। अगला क्वेश्चन है, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के अंतर्गत धारा तीन के अधीन दिए गए किसी आदेश के उल्लंघन हेतु शक्ति को उल्लेख किस धारा में किया गया है? इसका आंसर आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसका पार्ट टू वीडियो कल आपको देखने को मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको किसी भी प्रश्न पर डाउट क्लियर करना है तो टेलीग्राम में आप डाउट क्लियर कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक टेलीग्राम चैनल का दिया गया है। ओके।